Hello friends, welcome back to my channel Yasmeen's kitchen hub. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी चटपटे मसालेदार Shami Kabab banane ki recipe. इनको किसी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है, ये सभी के फेवरेट होते हैं। आज मैं आपके साथ ऐसी छोटी छोटी टिक और टिप शेयर करूंगी कि आपके कबाब ना ही तो फटेंगे और ना ही आपके कबाब हार्ड बनकर रेडी होंगे। बिल्कुल परफेक्ट रेशेदार आपके कबाब बनकर रेडी होंगे। चलिए देखते हैं किस तरह से हम इन मज़ेदार से कबाब को बनाकर रेडी करेंगे। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आप मेरी आने वाली कोई भी लेटेस्ट रेसिपी मिस ना कर सकें। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो इन मज़ेदार से Shami Kabab को बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक पाव चने की दाल ले ली है, जिसे हमने अच्छे से वॉश कर कर चार से पाँच घंटे के लिए भिगो लिया था। इसी के साथ में हमने यहाँ पर ले लिया है हाफ़ के जी बोनलेस गोश्त। गोश्त आप अपनी पसंद से मटन या बीफ का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर हमने ले लिया है एक प्यारा सा प्रेशर कुकर। इसमें हम ऐड कर देंगे दाल। दाल में क्या होता है, कभी-कभी दाल हमारी ज़्यादा पुरानी होती है तो उसमें ख़ास तरह की स्मेल होती है, तो आप दाल को अच्छे से वॉश कर कर ही उसका इस्तेमाल करें। दाल हमने कुकर में ऐड कर दी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे गोश्त। गोश्त आप अपनी पसंद का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें हम ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ की कट की हुई प्याज, तीन से चार कट की हुई हरी मिर्च। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून सफ़ेद ज़ीरा। कबाब को सुपर टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे थ्री टेबल स्पून मोटा धनिया। आप जब कबाब बनाएं तो आप इसमें मोटे धनिया का ही इस्तेमाल करें, इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है हमारे कबाब में। अब हम इसमें ऐड करेंगे चार से पाँच लौंग। अब हम इसमें ऐड करेंगे दस से बारह काली मिर्च, तकरीबन एक इंच के बराबर हम इसमें ऐड कर देंगे दालचीनी, तीन से चार छोटी इलायची और एक बड़ी इलायची ऐड कर देंगे। चार से पाँच हम इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्च। मैं यहाँ पर साबुत लाल मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ, अगर आप चाहें तो आप यहाँ पर पिसी हुई लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें ऐड करेंगे नमक। हाफ टेबल स्पून हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी से एक अच्छा कलर आएगा हमारे कबाब में। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। कबाब को क्रिस्पी बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ का आलू। आलू ऐड करने से हमारे कबाब क्रिस्पी बनकर रेडी होंगे। ये देखिए, मैंने आलू को इस तरह से कट कर कर ऐड कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ लीटर पानी। कप से आप इसे मेजर करेंगे तो ये हमारा टू एंड हाफ कप है। पानी के आप कम या ज़्यादा होने की टेंशन ना लें, क्योंकि इसे हमें बीस से पच्चीस मिनट कुक करना है। अगर हमारा पानी कम रह गया तो हमारी दाल नीचे लग जाएगी। गोश्त के साथ ही हमें दाल को पकाना है। पहले इसे हम हाई फ्लेम पे एक सीटी आने तक पकाएंगे। उसके बाद हम गैस का फ्लेम लो टू मीडियम कर देंगे और इसे हम बीस से पच्चीस मिनट कुक करेंगे। एक सीटी आने के बाद ही इसे हमें बीस से पच्चीस मिनट और कुक करना है लो टू मीडियम फ्लेम पे। ये देखिए, बीस से पच्चीस मिनट के बाद गोश्त और दाल हमारी अच्छे से रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं कितना प्यारा हमारा गोश्त बनकर रेडी हुआ है। अब हम इसमें से गोश्त के पीसेस निकाल लेंगे, क्योंकि इसके हमें रेशे बनाने हैं। ये देखिए, इस तरह से हम सभी गोश्त के पीसेस निकाल लेंगे। सभी गोश्त हमने निकाल लिया है। अब हम दाल में से कुछ खड़े मसाले निकाल लेंगे। दालचीनी और बड़ी इलायची हमें निकालनी है इसमें से, और जो हमने इसमें छोटी इलायची और काली मिर्च और लौंग ऐड की है वो हमें नहीं निकालनी है।
अब हम इस तरह का कोई भी एक स्पून ले लेंगे और स्पून की हेल्प से हम इसे दाल को इस तरह से मैश कर लेंगे। इसमें जो हमने लाल मिर्च और हरी मिर्च ऐड की थी वो भी हमारी अच्छे से मैश हो जाएगी। इसे हमें ज़्यादा मैश करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने दाल को 20 से 25 मिनट कुक किया है गोश्त के साथ में, तो दाल हमारी 2 से 3 मिनट में ही मैश हो जाएगी। यहाँ पर हमने ले लिया है गोश्त जो हमने दाल में से निकाल कर रखा था। इसे हम इस तरह की मैशर की हेल्प से मैश कर लेंगे। अगर आपके पास इस तरह की कोई मैशर नहीं है तो आप जो मसाला कूटने वाला डंडा होता है उसकी हेल्प से भी आप इसे मैश कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे दाल के साथ में भी मैश कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से प्लेट में निकाल कर इसे मैश करने से इसके रेशे बहुत अच्छे से बन जाएंगे। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो आप इसे दाल के साथ में भी मैश कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से प्लेट में निकाल कर मैश करने से इसके रेशे बहुत ही प्यारे बनकर रेडी होते हैं। देखिए कितने प्यारे से हमारे रेशे बनकर रेडी हुए हैं। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। यहाँ पर हमने ले ली है दाल जो हमने मैश कर कर रेडी की थी, वो मैंने कुकर में से निकाल कर इस पैन में कर ली है क्योंकि मुझे वीडियो बनानी थी, इसलिए मैंने इसे इस पैन में ऐड कर दिया है। अब हम इसे 1 से 2 मिनट के लिए पका लेंगे और इसे हम अच्छे से मैश करते रहेंगे। दाल के साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे गोश्त जो हमने रेशे बनाकर रेडी किया था। गोश्त ऐड करने के बाद इसे हम हाई फ्लेम पे पकाएंगे जब तक कि हमारे दाल और गोश्त का मिक्स गाढ़ा नहीं हो जाता, तब तक हम इसे हाई फ्लेम पे पकाते रहेंगे। अगर आप दाल और गोश्त को अलग-अलग मैश नहीं करना चाहते हैं तो आप उसे एक साथ ही कुकर में मैश कर सकते हैं, लेकिन गोश्त अलग मैश करने से गोश्त के बहुत अच्छे रेशे बनकर रेडी होते हैं जो कि खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। ये देखिए प्यारा सा हमारा कबाब का मिक्स बनकर रेडी हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए फ्रीज़ में रख देंगे ठंडा होने के लिए। ये देखिए 10 से 15 मिनट के बाद हमारा कबाब का मिक्स रेडी हो चुका है। इसे हमें ना ही तो पीसने की ज़रूरत पड़ी, बहुत ही कम मेहनत में हमारा ये प्यारा सा कबाब का मिक्स बनकर रेडी हो चुका है। कबाब में प्यारी सी खुशबू और टेस्ट के लिए हम इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया और पुदीना। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा हमारे कबाब में। सभी चीज़ों को अच्छे से साफ़ कर लिया कीजिए ताकि कोई भी चीज़ ज़ाया ना हो। इस पॉइंट पर आप नमक और मिर्च टेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको नमक और मिर्च कम लग रहा है तो वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मुझे इसमें थोड़ी सी मिर्चें कम लग रही हैं तो मैंने इसमें दो से तीन बारीक कट की हुई हरी मिर्च ऐड की हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे 3 से 4 टेबल स्पून लेमन जूस। सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका एक प्यारा सा मिक्स बनाकर रेडी कर लेंगे। इस पॉइंट पर अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक करें और एक प्यारा सा कमेंट भी क्या कीजिए, वो आपकी तरफ से इनाम होता है हमारे लिए। ये देखिए कितना प्यारा सा हमारा कबाब का मिक्स बनकर रेडी हो चुका है। अब हम इसके कबाब बनाकर रेडी कर लेंगे। अगर आपको लगता है कि आपके कबाब का मिक्स थोड़ा सा पतला है तो आप इसमें 2 से 3 टेबल स्पून भुना हुआ बेसन ऐड कर सकते हैं, या आप इसे 1 से 2 घंटे के लिए फ्रीज़र में रख दीजिए, तब भी आपके कबाब का मिक्स बिल्कुल परफेक्ट रेडी हो जाएगा। ये देखिए सभी कबाब हमारे बनकर रेडी हो चुके हैं। इस पॉइंट पर आप इसे 15 से 20 दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। किसी एयर टाइट बॉक्स में रखकर आप इसे 10 से 15 दिन के लिए स्टोर कर लीजिए। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। यहाँ पर हमने ले लिए हैं 2 अंडे। इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक और काली मिर्च।
इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कबाब हम दो तरह से बनाएंगे, एक कबाब हम अंडे के बनाएंगे और एक कबाब हम बिना अंडे वाले बनाएंगे। तो पहले हम बिना अंडे के कबाब बनाकर रेडी करेंगे। ये देखिए, इसी तरह से हम बस कबाब को उठाएंगे और इसे हम गरम ऑयल में ऐड कर देंगे। ऑयल को मैंने पहले से ही गरम कर कर रेडी कर लिया था। ये देखिए, इसी तरह से हम बस सिंपल ही कबाब उठाएंगे और इसे हम ऑयल में ऐड कर देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे फ्राई कर लेंगे। कबाब को हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है क्योंकि हमारे कबाब अंदर से ऑलरेडी कुकड हैं। इसे सिर्फ हम इतना ही फ्राई करेंगे कि हमारे कबाब में फ्राई की एक अच्छी खुशबू और फ्लेवर आ जाए, कबाब क्रिस्पी हो जाए। इसे हमें ज़्यादा कुक नहीं करना है, नहीं तो हमारे कबाब जल जाएंगे। ये देखिए, कबाब हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ पर हमने ले लिया है अंडा। अब हम अंडे वाले कबाब बनाएंगे। तो देखिए, कबाब को हम उठाएंगे और उसे हम इस तरह से अंडे में डिप करेंगे। एक्स्ट्रा अंडा हम झाड़ लेंगे और इसे हम ऐड कर देंगे गरम ऑयल में। ऑयल का भी हमें यहाँ पर ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि कबाब हमारे ऑलरेडी अंदर से कुक्ड हैं। इसे सिर्फ हम इतना ही ऑयल ऐड करेंगे कि कबाब हमारे क्रिस्पी हो जाएं। कम ऑयल में ही हमारे मज़ेदार से कबाब बनकर रेडी हो जाते हैं। इस पॉइंट पर अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। ये देखिए, कबाब में हमारी एक साइड से अच्छा सा गोल्डन कलर आ चुका है। अब हम इसे पलट लेंगे, दूसरी साइड से भी हम इसे अच्छा गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम हमें यहाँ पर लो टू मीडियम ही रखना है। ये देखिए, दूसरी साइड से भी हमारे कबाब अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे एक प्लेट में। बचे हुए कबाब भी हम इसी तरह से बनाकर रेडी कर लेंगे। ये देखिए, सभी कबाब हमारे फ्राई होकर रेडी हो चुके हैं। ये वाले कबाब हमारे बिना अंडे के हैं। मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए, ये कबाब हमारे थोड़े से सॉफ्ट हैं क्योंकि इसमें हमने अंडा ऐड नहीं किया है। अब मैं आपको अंडे वाले कबाब दिखाती हूँ। आपको देखने से ही पता चल रहा होगा कितने प्यारे हमारे कबाब बनकर रेडी हुए हैं। बाहर से क्रिस्पी हैं और अंदर से जूसी हैं। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए, कितने प्यारे रेशेदार हमारे कबाब बनकर रेडी हुए हैं। कबाब तो आपने कई तरह से बनाए होंगे, लेकिन आप एक बार मेरी इस रेसिपी से कबाब ज़रूर बनाकर ट्राई करें। इसका टेस्ट आपको सरप्राइज़ कर देगा। इतने ज़्यादा टेस्टी हमारे कबाब बनकर रेडी हुए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।